हेलो स्टूडेंट्स, तो आज आप सभी ने कनिष्ठ सहायक की परीक्षा दी होगी और परीक्षा का जो स्तर है वो मॉडरेट टू हाई लेवल ही कहा जाएगा और पटवारी के पेपर से भी थोड़ा सा इसको अच्छे लेवल का पेपर कहा जाएगा, है ना। तो इसके मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगा, क्योंकि इसमें देखो रीजनिंग के जो क्वेश्चन थे उसमें ज़्यादातर मैथ्स वाले ही उन्होंने डाल दिए थे, ठीक है। साइंस भी कोई क्वेश्चन ज़्यादा तो नहीं थे, लेकिन वो भी ठीक थे। और जीएस का लेवल और करंट का लेवल काफ़ी अच्छा था, है ना। तो कुल मिलाकर ये paper moderate to high level है। बाकी इसकी मेरिट वगैरह हम बाद में डिस्कस करेंगे, अभी इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं जितने अभी हमें कंफर्म है। विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में किसी फाइल को स्थायी रूप से हटाने के लिए क्या दबाते हैं, तो ये शिफ्ट प्लस डिलीट इसका ऑप्शन होगा, ठीक है, डी वाला ऑप्शन। फिर है सकारी किसे कहा जाता था, तो ये शक वंश को पराजित किया था जब शक राजाओं को चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने, तो ये उन्होंने उपाधि ली थी। तो इसका टू का हो जाएगा बी, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन है दीवाने खालिसा द्वारा जागीर, तो इसका अभी तक जो आंसर लग रहा है वो यही है कि मदद ए मास होना चाहिए इसका। नेक्स्ट है सूर्यास्त नियम किस भूमि राजस्व व्यवस्था से संबंधित था, इसका सही जवाब है डी, यानी स्थायी बंदोबस्त, स्थायी जो परमानेंट सेटलमेंट था, स्थायी व्यवस्था द्वारा। पांचवा प्रश्न है एक धर्म एक जाति मानवता एक ईश्वर का नारा किसने दिया, तो यह है नारायण गुरु ने दिया था, फाइव का ए हो जाएगा। मराठों ने गुरिल्ला रणनीति कहाँ से सीखी थी, यह मलिक अंबर, ठीक है, सिक्स का हो गया सी। सेवन हो गया कामागाटा मारू जो है वो एक जापानी जहाज है जो बाबा गुरुदत्त ने लिया था किराए पर, तो सेवन का हो जाएगा ए। फिर है वित्तीय विकेंद्रीकरण में सर्वप्रथम महत्वपूर्ण कदम उठाने का श्रेय, तो लॉर्ड मेयो ने पंचायतों को वित्तीय स्वतंत्रता और वित्तीय अधिकार प्रदान किए थे, तो लॉर्ड मेयो इसका आंसर हो जाएगा। फिर कौन सा मौलिक अधिकार है जो भारत की भूमि पर सभी व्यक्ति के लिए, चाहे नागरिक हो या विदेशी हो, तो नौवां प्रश्न का हो जाएगा सभी को जो दिया जाता है शोषण के विरुद्ध, ठीक है। तो शोषण के विरुद्ध जो है तेईस और चौबीस अनुच्छेद वो सभी को मिलते हैं। अब दसवां प्रश्न है नीति आयोग का गठन, ठीक है, तो एक जनवरी 2015 हो गया, ए ऑप्शन हो गया टेन का ए। नेक्स्ट भारत में जनता के धन का संरक्षक, तो जनता के धन का संरक्षक है नियंत्रक महालेखा परीक्षक, ठीक है। इसे लोक बटुए का संरक्षक या पब्लिक पर्स का गार्जियन भी कहा जाता है, तो नियंत्रक महालेखा परीक्षक इसका हो गया इलेवन का सी, ठीक है। फिर है जिला परिषद की विशेष बैठक बुलाने के लिए सदस्य की आवश्यकता कितनी होती है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का भी कंफर्म नहीं आंसर, एक बटा दो है या एक बटा तीन है या कितना है। फिर है देखो कंप्यूटर का क्वेश्चन दे दिया है, कंप्यूटर जिसकी मेमोरी क्षमता दो सौ छप्पन मेगाबाइट है, अधिकतम कितने बाइट्स को स्टोर कर सकता है, ठीक है ना। तो ज़्यादातर ने इसका आंसर डी वाला ऑप्शन लगाया, एक हज़ार चौबीस गुणा दो सौ छप्पन, ठीक है, लेकिन वो आंसर क्या है, वो गलत है। इसका सही आंसर हो जाएगा ए वाला, दो सौ छप्पन और एक हज़ार चौबीस दो बार आएगा इसमें। और उसका कारण क्या है, क्योंकि पहले आप दो सौ छप्पन, देखो एक मेगा बाइट में होते हैं एक हज़ार चौबीस क्या हो जाएगा किलो बाइट, और फिर किलो बाइट में भी तब आएगा बाइट, इस वजह से इसमें दो बार आ रहा है एक हज़ार चौबीस। फिर ट्रांसजेंडर को तीसरे लिंग के रूप में मानने के लिए निर्णय कब दिया सुप्रीम कोर्ट ने, तो ये 2014 में दिया है, तो 14 का हो जाएगा बी, ठीक है ना। जो आंसर कंफर्म है वही मैं आपको पहले बता रहा हूँ। 2011 के अनुसार राज्यों में ईसाई की जनसंख्या सबसे कम है, ठीक है, तो हिमाचल में सबसे कम ईसाई जनसंख्या है, 90% वहाँ पर हिंदू आबादी है, ठीक है, तो सर्वाधिक हिंदू प्रतिशत वाला भी हिमाचल राज्य है और सबसे ईसाइयों की सबसे कम पूछी हुई है इसमें, तो वो भी हिमाचल हो जाएगा। फिर है सियाचिन हिमनद के दर्रे जो नहीं है भारत में, तो इसका ग्रे ग्रेशर ब्रह्म होना चाहिए क्योंकि ये बाहर का ही है, ग्योंगला पास और विला फोंडला, ठीक है, और ये सल्ट साल्टोरो, ये दर्रे भी सियाचिन के ही हैं और भारतीय उसमें। नेक्स्ट है थाल वेग सिद्धांत का संबंध किससे है, तो भारत चीन की सीमा निर्धारण से है, सरक्रीक सीमा जो है गुजरात में है ना, तो सरक्रीक सीमा गुजरात में, भारत पाकिस्तान का वहाँ पर बॉर्डर अलग होता है, थाल वेग सिद्धांत इसी के लिए। कौन सा उत्तम प्रकार का लौह अयस्क है, तो अठारहवें प्रश्न का हो जाएगा सी मैग्नेटाइट। फिर किस राज्य में अनुसूचित जाति की जनसंख्या सबसे अधिक प्रतिशत है, तो क्वेश्चन इसमें काफ़ी अच्छे लेवल के थे। वैसे एससी की आबादी उत्तर प्रदेश में है और एससी का परसेंट पंजाब में, लेकिन इसमें ये ऑप्शन में परसेंट में पूछा है लेकिन पंजाब ऑप्शन में नहीं था, ठीक है। तो इसका आंसर फिर क्या हो जाएगा, बंगाल हो जाएगा, है ना। बंगाल में लगभग तेईस या चौबीस परसेंट से ऊपर ही है एससी परसेंट, जबकि यूपी में थोड़ा सा कम है, है ना। तो बाकी में तो और भी कम है एससी, तो पश्चिम बंगाल हो जाएगा इसका। फिर है राज-, राजीव गांधी राष्ट्रीय भूजल प्रशिक्षण शोध संस्थान, यह है रायपुर छत्तीसगढ़, तो बीस का हो गया सी, है ना। तो ये वाला जो आपका पेपर का सेट है, ये पेपर का सेट है ए वाला आपका, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम इक्कीस वाला प्रश्न सेल और सेल तंत्र के बारे में, इसको बाद में देखेंगे। भारतीय संघीय बजट की सात प्राथमिकताएँ हैं, उनमें से कौन सा नहीं है, तो महिला सशक्तिकरण उसमें नहीं है, हरित विकास भी है, युवा शक्ति भी है, आखिरी पाय तक, पायदान तक पहुंचना भी है, ठीक है। तो महिला सशक्तिकरण वाला इसका आंसर बाईस का डी होना था। फिर भूकंप से प्रभावित तुर्की की मदद के लिए यह ऑपरेशन दोस्त तेईस का सी। फिर है गार्जियन, वीर गार्जियन है भारत और जापान के साथ। गूगल ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सर्विस शुरू की है, उसका नाम है बार्ड।
ठीक है, खेलो इंडिया इंडिया विंटर गेम्स यह है जम्मू कश्मीर में, छब्बीस का हो गया बी। फिर है संविधान का अनुच्छेद एक भारत को घोषित करता है, तो अनुच्छेद एक में लिखा है भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ है, तो राज्यों का संघ इसका आंसर होगा सत्ताईस का ए। फिर है फरवरी 2023 में अट्ठाईसवां प्रश्न है सेट ए में, भारत की पहली ग्रामीण विज्ञान कांग्रेस कहाँ हुई? तो यह हुई थी देहरादून उत्तराखंड। फिर है चंद शासन में दस्तूर क्या था? तो यह है नजराना 29 का सी। तालेश्वर ताम्रपत्र में से संबंधित राजा विष्णुवर्मन, ठीक है, तीस का हो जाएगा बी। ह्वेनसांग ने किस राजवंश का वर्णन किया है? तो ह्वेनसांग के समय को देखते हुए हर्षवर्धन के समय ह्वेनसांग है, तो पौरव राजवंशी फिर इसका सही हो रहा है इकतीस का बी। रानी कर्णावती किसकी संरक्षिका थी? तो यह है बत्तीस का डी, पृथ्वीपति। काशीपुर का नाम पहले क्या था? तो तैंतीस का हो जाएगा बी, गोविषाण। फिर है पहले राजनेता जिन्होंने असहयोग आंदोलन में जेल गए, तो ये चौंतीस का हो जाएगा सी, इसका होना चाहिए सी, गोविंद वल्लभ पंत। फिर है हार दूधा संबंधित है, ठीक है, तो इसका अभी कंफर्म नहीं है, देखो कईयों ने इसका सभी लगा दिया, कईयों ने केवल नाग देवता भी बोल रहे हैं, ठीक है, तो इसका आंसर बाद में देखेंगे हार दूधा का संबंध किससे है, ठीक है। तो ये, ये जो उत्तरकाशी क्षेत्र का मेला है, उत्तरकाशी में होता है हार दूधा। फिर है छपेली, छपेली क्या है? गाने का रूप है, नृत्य का है, आभूषण है या पशु का रूप है? तो छपेली क्या है? एक गीत है, यानी गाने का। छत्तीस का ए। सैंतीसवां प्रश्न सेट ए में, उत्तराखंड में कमीण का कार्य, यह गांव से राजस्व एकत्रण। फिर है अड़तीसवां प्रश्न है हिल यात्रा, ठीक है, तो पश्चिम नेपाल की देन बोला जाता है इसको, तो इस हिसाब से तो इसका आंसर गोरखों द्वारा ही होना चाहिए, हिल यात्रा की शुरुआत की गोरखों ने। उनतालीस में है सी, मछली पकड़ने से संबंधित है मौण मेला। फिर है चालीस का हो जाएगा भद्राज, लोक देवता है जौनसार के। इकतालीस का है उत्तराखंड में नहीं है, ठीक है, तो कुला कांगड़ी यहाँ नहीं है, इकतालीस का हो जाएगा सी। फिर है नौला स्वाभाविक रूप से जलभृत भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय महत्व का संरक्षित किया गया, तो करंट इवेंट का ही क्वेश्चन था एक, ये अल्मोड़ा के स्यूनरा कोट हो जाएगा इसका आंसर, तो फोर्टी टू का सी। फोर्टी थ्री का है जामरानी डैम, कहाँ है? कहीं गौला नदी पर है, नैनीताल। तिरालीस का हो जाएगा आपका डी। इसके बाद है कौन सी झील चमोली में नहीं है? ठीक है, चकनी ताल दिया है, लिंग ताल, तारक ताल, गोहना ताल, तो गोहना झील जो कुछ सालों तक रही थी अस्तित्व में, और लिंग ताल ये तो चमोली का ही है, तारक ताल दिया है और चकनी ताल, तो इसका ए होना चाहिए चकनी ताल। फिर पैंतालीस का है उत्तराखंड के हाँ पैंतालीस वाले में क्या पूछा है? किस ज़िले की साक्षरता दर 2011 के अनुसार सबसे कम है? ठीक है तो आपके ऑप्शन में से दिया हुआ है तिहत्तर दशमलव एक ज़ीरो जो है ये हो जाएगा ऊधम सिंह नगर का। ठीक है तो डी ऑप्शन हो गया आपका। फिर पूछा तो देखो महिला साक्षरता में अवरोही क्रम, ठीक है तो आरोही होता है नीचे से ऊपर और अवरोही हो जाता है ऊपर से नीचे, तो इसका बी ऑप्शन हो जाएगा फोर्टी सिक्स का। पिथौरागढ़, पिथौरागढ़ में जो महिला साक्षरता का प्रतिशत है वो बहत्तर है लगभग, रुद्रप्रयाग में सत्तर और उधम सिंह नगर में चौंसठ। ठीक है तो पिथौरागढ़, रुद्रप्रयाग, उधम सिंह नगर। फिर अलकनंदा की नदी में जो है बाईं ओर से कौन सी मिलती है? बाईं ओर से मिलने वाली सहायक नदी नहीं है, ठीक है तो बाईं से कौन सी नहीं मिलती है? तो मंदाकिनी जो है दाईं ओर से मिलती है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा फोर्टी सेवन का सी, मंदाकिनी दाईं ओर से मिलती है, बाकी सब बाईं ओर से। फिर है यमुना और टोंस के मध्य में कौन सी जनजाति, निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सी यमुना टोंस में निवास करती है? ठीक है तो जनजातियों में जौनसारी होना चाहिए था वैसे, पर इन्होंने जौनसार भाबर क्षेत्र का नाम दे दिया, तो ये ही इसका आंसर होना चाहिए जौनसार, मतलब जौनसारी। फिर पूछा है आर्थिक सर्वेक्षण, और इसी टाइप वाले क्वेश्चन थोड़ा सा इसमें ज़्यादा आ रखे थे। फोर्टी नाइन का होना चाहिए इसका answer C, seven point one, Uttarakhand की बेरोजगारी दर। ठीक है, फिफ्टी वाले का अभी कंफर्म नहीं है, एमएसएमई में महिलाओं को कितनी सब्सिडी है, बीस है या पच्चीस है, बत्तीस है या साढ़े बारह। इक्यावन वा प्रश्न जो है वो तो आप एक ही विकल्प से भी कर सकते थे, किसी का भी मिलान करके। ठीक है, तो इसका हो जाएगा बी ऑप्शन, फिफ्टी वन का बी। फिर दिया है आर्थिक सर्वेक्षण दोबारा आ गया है, दो हज़ार ग्यारह बारह का पूछ लिया इसमें, ग्रामीण क्षेत्रों में मासिक व्यय, ठीक है, तो इसका भी अभी कंफर्म नहीं है। वीर चंद्र सिंह गढ़वाली स्वरोजगार, तो ये आपको मालूम ही है जून 2002। फिर है तृतीयक क्षेत्र का योगदान प्रचलित कीमत पर प्रतिशत में उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था में 2021-22 के अनुसार से, तो ये इसका आंसर होना चाहिए A forty two point nine nine two. Samagra Shiksha Abhiyan 55 number question है, इसका हो जाएगा डी 2020-21। फिर फिफ्टी सिक्स में है रीजनिंग का क्वेश्चन है, इसका ए ऑप्शन सही होगा। ठीक है, फिफ्टी सेवन का भी ए हो जाएगा, जिसमें छः गांव दिए हुए हैं, तो आप उसमें जब बनाओगे तो ए डी और ई एक लाइन में आएंगे। फिफ्टी एट का हो जाएगा आपका एक सौ चौहत्तर दशमलव छः।
ठीक है, एक दुकानदार ने कमीज वास्तविक मूल्य पर खरीदी तो इसका हो जाएगा एक सौ चौहत्तर दशमलव छः। बी ऑप्शन फिफ्टी नाइन का हो जाएगा आपका, किसी शहर में मार्च में चार दिन का औसत तापमान। ठीक है, तो ये आपका जो क्वेश्चन नंबर हो गया ये फिफ्टी नाइन का हो जाएगा आपका ए, ए सही होना चाहिए इसका, बत्तीस आंसर इसका आ रहा है। फिर है एक समाचार पत्र अभिकर्ता संख्या लेते हैं तो इसका होना चाहिए आंसर सिक्सटी का होना चाहिए डी तीन सौ दो, ठीक है, और सिक्सटी वन का होगा डी वाला ऑप्शन उसका भी। फिर है बासठवां प्रश्न दिया है गरीबी के बारे में, भारत की बहुआयामी निर्धनता सूचकांक 2021 के बारे में। उत्तराखंड का क्या रैंक है, तो पंद्रहवीं रैंक है इसमें। फिर बल्ब में कौन सी गैस होती है, नाइट्रोजन और आर्गन, तो 63 का बी हो जाएगा। अग्निशामक का घटक क्या होता है, ठीक है, तो इसका थोड़ा सा देख लेना, इसका मुझे कंफर्म नहीं हो रहा है। सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट होना चाहिए मेरे हिसाब से। मार्स गैस होती है, मार्स मतलब होता है दलदली भूमि से निकलने वाली गैस, मार्सी लैंड, और पशुओं के पेट से भी निकलती है, पशुओं के पेट से, और ये गोबर गैस, ठीक है, और धान के खेतों से भी, तो ये हो जाएगा मीथेन। 65 का ए। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम है उन्नीस सौ छियासी, सिक्सटी सिक्स का डी, ठीक है। फिर है विद्युत धारा को उत्पन्न करने वाला यंत्र, वैसे विद्युत धारा मापी तो अमीटर को कहा जाता है, ठीक है, और विद्युत जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत में बदलता है तो वो होता है जनरेटर, ठीक है। तो अब किस हिसाब से इसको आंसर इसका देता है आयोग, जनरेटर भी हो सकता है वैसे इसका। मैनग्रोव जो होते हैं वो नमक सहिष्णु होते हैं, ठीक है, क्योंकि समुद्री भारत में पश्चिम बंगाल में मैनग्रोव वन ज़्यादा पाए जाते हैं और इनकी जड़ें जो है पानी में तैरती रहती हैं और समुद्र के किनारे होते हैं, ठीक है। तो समुद्र के पानी में नमक ज़्यादा होता है, इसलिए ये अपने आप को नमक सहिष्णु बना लेते हैं ताकि इससे नमक नमकीन पानी से इनको नुकसान ना हो। 69 है जैव विविधता अधिनियम, यह है 2002। फिर है कौन सी गाय विदेशी है, तो जर्सी गाय जो है ब्रिटिश मूल की है ये। फिर 71 T C P I P, इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, application host to host transfer transport, internet और नेटवर्क एक्सेस। 72 है एक प्रकार का रजिस्टर जो कंप्यूटर निष्पादित अगले ट्रांजिशन के पते को स्टोर करता है, ठीक है। तो इसका भी कंफर्म नहीं है पर मेरे हिसाब से बफर होना चाहिए इसका। और 73 का हो जाएगा कैश मेमोरी, ठीक है। 74 का हो जाएगा post power on self test, सबसे पहले कंप्यूटर ये कार्य संपन्न करता है। मुर्गियों का भोजन जो होता है उसमें क्या होता है, मुर्गी के भोजन में होता है विटामिन सी।
ठीक है ना। तो 75 के बाद इसमें डायरेक्ट 89 दे दिया, पर मैं आपको बता देता हूँ 75 के बाद हिंदी के क्वेश्चन जो आपके कितने हैं, 25 प्रश्न हैं। ठीक है, तो हिंदी के देख लेते हैं। हिंदी में था देखो छिहत्तरवां प्रश्न जो है कृत प्रत्यय से, ठीक है, तो कृत प्रत्यय से होनहार हो जाएगा, होना क्रिया है और उसमें हार लगाए तो होनहार इसका सही होगा। छिहत्तर का सी। वासुदेव में अप्रत्यय होगा, सतहत्तर का ए। फिर सांप मरे न लाठी टूटे, बिना हानि के काम हो जाना, अठहत्तर का डी। फिर निर उपसर्ग नहीं है, सेवेंटी नाइन का क्या होगा, निराला, इसमें उपसर्ग नहीं है। अस्सी का हो जाएगा राजतंत्र, लोकतंत्र का विलोम होता है राजतंत्र। फिर है इक्यासी, द्विगुण व्यंजन हो जाएगा ढ। नेक्स्ट है काम करते रहना ही जीवन है, आलस्य तो मृत्यु है। मध्य में विराम चिन्ह लाया गया है, अर्ध विराम। दूल्हा का तत्सम दुर्लभ, ये मैंने देखा तो नेट पे यही दिखा रहा है दुर्लभ, वैसे दुर्लभ होता है जो आसानी से प्राप्त न हो, है ना, तो दूल्हा का तत्सम ये दिखा रहा है नेट पे, पर अभी देखो वह कैसा है, तो वह का उच्चारण होता है दंतोष्ठ्य, चौरासी का बी, तिरासी का डी, ठीक है, दोबारा से सुन लो, तिरासी का डी, चौरासी का बी। फिर एट्टी फाइव का है आंखों में खून उतरना, अत्यधिक क्रोध करना, एट्टी फाइव का ए। एट्टी सिक्स है सुनक होता है कुत्ता, तो एट्टी सिक्स का हो जाएगा सी। उत्तराधिकार में मिली जायदाद को बोलते हैं रिक्त, ठीक है, री आधा क और थ, रिक्त, एट्टी सेवन का डी। फिर है वह जो न करे सो थोड़ा, तो जो और सो होता है संबंधवाचक, एट्टी एट का बी। ठीक है, अभी एट्टी नाइन से आपको इसमें दिखाई देगा पीडीएफ में। संन्यास में बन जाता है सम, धन्यास, तो सम हो जाएगा ए, एटी नाइन ए। नाइन्टी का हो जाएगा देखो औरस और जारज ये पर्यायवाची है, तो ये विलोम नहीं है, गलत हो गया, तो नाइन्टी का सी। हंसा थे उड़ गए, कागा है दीवान, ठीक है, तो भले लोग के स्थान पे बुरे के हाथ में अधिकार आ जाए, नाइन्टी वन का सी। अमावस की रात अंधेरी रात हो जाती निशीथ, नाइन्टी टू का बी। अजंत होता है अच धन अंत, नाइन्टी थ्री का सी। राष्ट्र को जयचंदों से हानि है, ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा जातिवाचक, ठीक है, जयचंद वैसे व्यक्ति होता है, लेकिन यहाँ पर बोला है जयचंद प्रतीक हो रहा है बुरे लोगों का, तो जातिवाचक। नाइन्टी फाइव है तद्भव बताना था, तरवारी या मयंक कुकुर अवश्याय, ठीक है, तो इस हिसाब से तरवारी होना चाहिए, तरवारी तद्भव, नाइन्टी फाइव ए। नाइन्टी सिक्स का हो जाएगा आपका ए दिशांतर। नाइन्टी सेवन का हो जाएगा अनुदात, ठीक है।
क्योंकि जब आप इसका विच्छेद करोगे अन अन धन उदात होता है तो अनु नहीं आ रहा है इसमें, ठीक है, तो अनुदात होगा 97 ए, जब जबकि ज़्यादातर ने इसमें अन्वीक्षण में तुक्का लगाया होगा, जब वो होता है अनुधन इक्षण, है ना, तो संधि विच्छेद आपको आना चाहिए तभी उपसर्ग प्रत्यय सही निकलेगा। फिर यज्ञ वेदी, यज्ञ के लिए वेदी, तो हो जाएगा क्या होगा इसमें, संप्रदान के लिए, तो संप्रदान 98 का बी। 99 का हो जाएगा संधि विच्छेद गलत है, ठीक है, यशोदा का गलत है क्योंकि यश धन दा होना था विसर्ग संधि। और हंड्रेड का हो जाएगा भ्रमर, भ्रमर का मिलिंद भी होता है, अली भी होता है, द्विरेफ भी होता है, पारावत हो जाएगा, तो हंड्रेड का हो जाएगा बी, ठीक है। तो ये था आपका क्वेश्चन पेपर, तीन चार क्वेश्चन मैंने आपको बताया नहीं, ठीक है, वो बाद में देखा जाएगा और इसकी बाद में मेरिट भी डिस्कस करेंगे। पेपर का लेवल काफ़ी अच्छा खासा ही है, तो मेरिट थोड़ा नीचे रहने की ही इसमें संभावना है, ठीक है। तो कल या परसों में मैं बताऊंगा इसके कि कितनी रह सकती है या कितने नंबर आपके आ रहे हैं किस कैटेगरी में, तो आपको टाइपिंग की तैयारी करनी चाहिए, ठीक है। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। धन्यवाद आप सभी का और बहुत बहुत शुभकामनाएं रिजल्ट के लिए।